दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से autoNcar में। लास्ट के दो वीडियोस जो मैंने टाटा नेक्सॉन पे डाले थे, उन पे अच्छे व्यूज़ मुझे मिले हैं और मेरा पहले टारगेट है कि मेरे चैनल पे एटलीस्ट हंड्रेड सब्सक्राइबर पूरे हों, तो आप सभी का इसमें मुझे सहयोग चाहिए। अगर आप मेरा ये वीडियो देखते हैं और आपको पसंद आता है तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर और लाइक करें और कमेंट सेक्शन में ज़रूर अपने कमेंट्स मुझे लिखकर बताएँ। तो आज का ये वीडियो होने वाला है टाटा नेक्सॉन के फेसलिफ्ट के ऊपर, जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं टाटा नेक्सॉन के सेफ्टी फीचर्स के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। जी हाँ, सेफ्टी सेफ्टी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गई है आजकल इंडियन ऑटो मार्केट में। एक ज़माना था जब जो इंडियन बायर्स थे वो ज़्यादा सेफ्टी पे ध्यान नहीं देते थे और जो कार थी जिनमें एक, एक ही सेफ, सेफ्टी रहा करती थी वो थी सीट बेल्ट। लेकिन आजकल का ग्राहक बहुत ज़्यादा जागरूक हो गया है, उनको सारे सेफ्टी फीचर्स चाहिए। तो बात करने वाले हैं हम नेक्सॉन के बारे में। नेक्सॉन जो कि इंडिया की लार्जेस्ट सेलिंग कार रही है अपनी सेगमेंट में, और ये बहुत ज़्यादा प्रीमियम नहीं थी, इसमें बहुत ज़्यादा फीचर्स नहीं थे, बट फिर भी क्यों इसने मार्केट को लीड किया, ऐसी क्या खास बात थी इस कार में? जी हाँ, टाटा नेक्सॉन ने ऑटो कार के मार्केट में एक नई ऊंचाइयों को प्राप्त किया, जिसका सबसे बड़ा रीजन था, उसकी जो यूएसपी थी वो थी कि Tata Nexon one of the safest car in India थी। ग्लोबल एनकैप रेटिंग में उसने फाइव स्टार हासिल किए थे, जिसकी वजह से ग्राहकों का जो विश्वास था वो टाटा नेक्सॉन पर बहुत ज्यादा था। तो नेक्सॉन ही पहली ऐसी कार है जिसने एनकैप रेटिंग फाइव स्टार गेन करने की वजह से अपनी सेल्स को बहुत ज्यादा बढ़ाया और ग्राहकों का विश्वास जीता। तो देखने वाले हैं कि अब जो नया नेक्सॉन का जो नया फेसलिफ्ट वर्जन आया है उसमें नेक्सॉन ने अपनी यूएसपी में और किस तरीके से इजाफा किया है। तो बात करने वाले हैं हम इस वीडियो में नई Tata Nexon Facelift 2023 के बारे में। इसके क्या-क्या वेरियस सेफ्टी फीचर्स हैं जो कि एक ड्राइवर को हेल्प करेंगे और जो पैसेंजर्स उसमें बैठे हैं उनको सेफ्टी प्रोवाइड करेंगे। तो सबसे पहला जो अपग्रेड है इस टाटा नेक्सॉन में वो है अब ये नई Tata Nexon facelift six airbags के साथ आपको मिलेगी, जिससे कि आपकी और आपके परिवार की सेफ्टी सिक्स टाइम्स ज्यादा हो जाएगी। जी हाँ, इसमें पहले जहाँ दो एयरबैग्स आया करते थे, अब टाटा नेक्सॉन ने चार एयरबैग्स और बढ़ा दिए हैं, तो टोटल छह एयरबैग्स आपको ये मिलेंगे, जिसमें curtain airbag, side curtain airbags भी इंक्लूडेड है, जो कि एक बहुत ही अच्छा कदम है टाटा नेक्सॉन की तरफ से।
नेक्स्ट जो सेफ्टी फीचर है, वो जो टाटा नेक्सॉन ने इंक्लूड किया वो किया 360 degree surround view system with front parking sensor. जी हाँ, ये एक अपग्रेडेड फीचर है टाटा नेक्सॉन में, जो कि पहले नहीं पाया जाता था, केवल रियर कैमरा था जिसमें आप रियर व्यू देख सकते थे, लेकिन इस बार टाटा नेक्सॉन ने सेफ्टी फीचर में इसको 360 डिग्री व्यू को इंक्लूड कर लिया है, जिसमें फ्रंट कैमरा, रियर कैमरा और साइड ORVM के ऊपर भी कैमरा प्रेजेंट हुआ, जिसकी वजह से आप देख सकते हैं कि आप पूरी कार का 3D व्यू सराउंडिंग्स का देख पाएंगे ड्राइवर की सीट पर बैठकर, जिससे कि आपको कार चलाने में और सेफ्टी में बहुत ज़्यादा पकड़ मिलने वाली है। टाटा नेक्सॉन ये पहली कार नहीं है जो इस सेगमेंट में 360 डिग्री सराउंड सिस्टम या 360 कैमरा सेटअप दे रही है। इससे पहले ब्रेजा भी ये काम कर चुकी है, लेकिन टाटा नेक्सॉन ने एक कदम आगे बढ़कर इसमें फ्रंट पार्किंग सेंसर भी दिए हैं। बाकी सारी गाड़ियों में रियर पार्किंग सेंसर्स आते हैं, ब्रेजा में रियर पार्किंग सेंसर है, लेकिन टाटा नेक्सॉन ने फ्रंट पार्किंग सेंसर देके ड्राइवर को और सुविधा प्रोवाइड करी है, जिसकी वजह से आपको अब फ्रंट पे पार्किंग करने में बिल्कुल भी हिचकिचाहट नहीं होगी कि आपकी गाड़ी का आगे का बोनट कहीं स्क्रैच या कहीं टकराएगा तो नहीं। तो ये एक बहुत ही उम्दा फीचर ऐड किया है टाटा नेक्सॉन ने और सेफ्टी लेवल को फर्दर बार उसका बढ़ा दिया है। नेक्स्ट जो सेफ्टी फीचर है वो है ई कॉल बी कॉल। ये एक नया फीचर है टाटा नेक्सॉन ने ऐड किया है। E call means emergency call, B call means breakdown call. जब भी आप किसी इमरजेंसी में फंस गए हैं तो आपके पास एक सुविधा रहेगी कि आप एक ई कॉल करके अपनी परेशानी को बता सकते हैं और आपके पास में फैसिलिटी प्रोवाइड कराई जाएगी। बी कॉल है ब्रेकडाउन कॉल, जिसमें अगर कोई ब्रेकडाउन हुआ है आपकी गाड़ी में, किसी तरीके का आपको असिस्टेंस चाहिए किसी भी दिक्कत के समय पे, तो आप बी कॉल करके अपनी सुविधा ये ले सकते हैं। तो एक तरीके से बी कॉल असिस्टेंस और ई कॉल असिस्टेंस एक बहुत ही अच्छा फीचर है जो टाटा नेक्सॉन 2023 फेसलिफ्ट में इंक्लूड किया गया है और इस मामले में टाटा नेक्सॉन सेफ्टी के मामले में फर्दर बाकी गाड़ियों से काफी आगे निकल जाती है। नेक्स्ट जो फीचर ऐड किया गया है इस कार में वो भी बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही ज़रूरी था, जो कि पहली बार इंक्लूड किया है, ब्लाइंड व्यू मॉनिटर। जी हाँ, जब हम गाड़ी चलाते हैं आपने भी महसूस किया होगा कि कई बार कुछ ऐसा ब्लाइंड स्पॉट आ जाता है जिस पे विजिबिलिटी नहीं बनती है और एक्सीडेंट होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इस बात को इंश्योर करने के लिए, सेफ्टी प्रोवाइड करने के लिए ड्राइवर और पैसेंजर्स को एक क्लियर साइड व्यू प्रोवाइड कराने के लिए ये ब्लाइंड स्पॉट मॉनिटर व्यू दिया गया है, जिसको कि आप अपने इंफोटेनमेंट सिस्टम की स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ी एडिशन है टाटा नेक्सॉन की तरफ से नए फेसलिफ्ट में कि इसके अंदर ब्लाइंड व्यू मॉनिटर सिस्टम दिया गया है और इसकी सेफ्टी और ज़्यादा बढ़ जाती है।
नेक्स्ट जो सेफ्टी सिस्टम है टाटा नेक्सॉन में जो आपको मिलेगा वो है इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम। ये ESP जो है, ये जब आप गाड़ी को टर्न अराउंड करते हैं तो वहाँ पर आपको स्टेबिलिटी प्रोवाइड करने में ये हेल्प करता है। So when a drive conscious of every surprising turn in life, तो जब भी कभी कोई शार्प टर्न आया है तो वहाँ पर जब आप शार्प टर्न ले रहे हैं तो आपको कई बार बॉडी रोल फील होता है और थोड़ा सा कंट्रोल आपको लूज होता है, लेकिन ये ESP आपको इस सबसे बचाएगा और कंट्रोल करेगा। तो ये भी एक बहुत बढ़िया फीचर है। यहाँ इसमें दिखाया गया है कि वो गाड़ी जिसमें विदाउट ABS है वो किस तरीके से रिएक्ट करेगी और जिसमें ABS है वो किस तरीके से स्टेबल होके और आप उसको कट कर सकते हैं। जो नया नेक्स्ट फीचर है टाटा नेक्सॉन में जो सेफ्टी प्रोवाइड करने के मामले में है, ये पहले से ही टाटा नेक्सॉन की जो बिल्ड क्वालिटी है वो बहुत ही टॉप नॉच लेवल की है, जिसको कि कहते हैं fortified cabin and iron clad skeleton system to protect you from outside. एक इतना बढ़िया मजबूत फोर्टिफाइड केबिन जिसका कि स्केलेटन बहुत मजबूत है, आयरन का बना हुआ, जो कि आपको और आपके परिवार को किसी भी होने वाली दुर्घटना से केबिन के अंदर सुरक्षित रख सकता है। तो जी हाँ, ये बहुत ही स्टेबल है, इसीलिए इसी केबिन के बेसिस पर टाटा ने पुरानी नेक्सॉन ने एनकैप रेटिंग में 5 स्टार गेन किए थे। तो इसी सेम फ्रेम को ये लोग इस टाटा नेक्सॉन न्यू में भी कंटिन्यू कर रहे हैं, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। नेक्स्ट जो सेफ्टी फीचर टाटा नेक्सॉन में इस बार आया है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, वो है टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम। जी हाँ, आप अपने टायर्स में ऑन गो ड्राइव के टाइम भी आप देख सकते हैं कि आपके टायर में क्या प्रेशर है। अक्सर आपने सुना होगा और पढ़ा होगा कि एक्सप्रेसवे पे गाड़ी चलाते समय टायर बस्ट हो गया और एक्सीडेंट हो गया, जिसमें कि बहुत ज़्यादा पैसेंजर्स का नुकसान हो गया, जान माल का खतरा रहता है। तो टायर्स का प्रेशर मॉनिटर आप कर सकते हैं और आपको पता चल जाएगा, अलार्म मिल जाएगा कि आपके टायर्स का प्रेशर ज़्यादा है या कम है। दोनों ही केसेस में अगर कम भी है तो भी आपको पता चल जाए। कई बार होता है कि पंचर हो गया है और हमको पता नहीं चला है, हवा निकल रही है और हम ध्यान नहीं दे पाते हैं और बिना हवा के टायर पर ही ट्यूबलेस टायर होते हैं तो पता नहीं चलता है और गाड़ी काफ़ी चल जाती है और टायर का भी नुकसान हो जाता है। जब तक हमें पता चलता है टायर बर्बाद हो चुका होता है। तो ये टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम ना आपको होने वाले दुर्घटनाओं से बचाएगा, बल्कि आपको अलर्ट भी करेगा कि आपके टायर्स के अंदर हवा कम है या ज़्यादा है। ये पहली बार टाटा नेक्सॉन में इंक्लूड किया गया है, जो कि एक बहुत ही आउटस्टैंडिंग अप मार्केट फीचर है जो कि इसमें ऐड किया गया है। इससे सेफ्टी लेवल नेक्सॉन का एक अलग ही लेवल पे चला जाता है।
दोस्तों, नेक्स्ट जो सेफ्टी फीचर इस बार टाटा नेक्सॉन में इंक्लूड किया गया है वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है, वो है auto headlamps with rain sensing wipers. जी हाँ, आपको हेडलैम्प्स बार-बार ऑन या ऑफ करने की जरूरत नहीं है। जब कभी आप गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं दिन के समय और कहीं अंडरपास से होकर गुजर रहे हैं जहाँ काफी अंधेरा है, तो ऑटोमेटिकली इसकी हेडलैम्प्स ऑन हो जाएँगी और आपको खुद से उसको मैनुअली ऑन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और जैसे ही गाड़ी बाहर आएगी सनलाइट में तो वापस से ये ऑफ हो जाएँगी। ये है ऑटो हेडलैम्प्स। और साथ ही इसमें रेन सेंसिंग वाइपर्स भी दिए हुए हैं। अगर थोड़ी बहुत बूंदाबांदी हो रही है या तेज बारिश हो रही है तो वाइपर्स अपने आप ही रेन को सेंस करके अपने फंक्शन स्टार्ट कर देंगे और आपको ये अच्छी सेफ्टी प्रोवाइड करेंगे। तो ये भी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फीचर है जो कि टाटा नेक्सॉन में इस बार इंक्लूड किया गया है, auto headlamps with rain sensing wipers. Next जो अपग्रेडेड मॉडल में जो नेक्स्ट सेफ्टी फीचर है ये भी पहली बार इंक्लूड किया गया है, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग है और बहुत ही हाई एंड कार्स के अंदर ये फीचर मिलता है। टाटा नेक्सॉन ने बहुत अच्छा किया है कि इसको इसमें इंक्लूड किया गया है। आप देख सकते हैं इसका जो हेडलैम्प क्लस्टर है वो स्प्लिट हेडलैम्प क्लस्टर इसमें दिया गया है जो कि एलईडी बेस्ड है। इसमें front fog lamp with cornering function, front fog lamp के साथ में एक Cornering लैंप दी गई है। इसका क्या फंक्शन होता है? इसका फंक्शन ये होता है दोस्तों कि जैसे ही आप कभी कार को टर्न करते हैं रात में, अगर आप ड्राइव कर रहे हैं तो साइड में कई बार रोशनी की कमी होने की वजह से हमको साइड व्यू नहीं मिलता है। तो जैसे ही आप स्टीयरिंग घुमाएँगे, जिस डायरेक्शन में आपकी स्टीयरिंग मूव करेगी उसी के एंगल के बेसिस पे जो फॉग लैंप के साथ में एक और Cornering लैंप लगी है वो उसी डायरेक्शन की जल जाएगी। और जैसे ही आपकी स्टीयरिंग सीधी होगी और आपकी कार सीधी होगी तो एक Cornering लैंप जो है वो फिर से बंद हो जाएगी। जब आप लेफ्ट साइड में टर्न करेंगे तो लेफ्ट साइड की Cornering लैंप ऑन हो जाएगी और जब आप राइट साइड टर्न करेंगे तो राइट साइड की Cornering लैंप टर्न हो जाएगी, ऑन हो जाएगी, जिससे कि आपको एक एक्स्ट्रा विजिबिलिटी और ज़्यादा लाइट उस डायरेक्शन में कॉर्नर की साइड में जहाँ डार्कनेस या थोड़ा अंधेरा है वहाँ पे आपको मिलेगा। ये बहुत ही ज़रूरी फीचर है और ड्राइवर को कार ड्राइव करते समय बहुत ही सहूलियत प्रोवाइड करेगा और इससे सेफ्टी लेवल टाटा नेक्सॉन का और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। तो टाटा नेक्सॉन ने अपने जो यूएसपी थी, जो थी इसकी सेफ्टी, उसको उस लेवल को कई गुना ऊपर और बढ़ा दिया उस बार को। और अब ये अपनी कंपटीटर्स जैसे कि ब्रेजा, वेन्यू और सोनेट से कहीं आगे निकल चुकी है।
दोस्तों, ये था वीडियो टाटा नेक्सॉन की ओवरऑल सेफ्टी के बारे में, जो नई नेक्सॉन आने वाली है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो, अगर आपको कंटेंट अच्छा लगा हो तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को आप ज़रूर से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ अगले नोटिफिकेशन के लिए। आज के इस वीडियो में केवल इतना ही। फिर मिलता हूं आपको एक और नए वीडियो के साथ। आप सभी को मेरा नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।